नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आपका स्वागत है। <clears throat> प्यारे बच्चों, वर्ग सिक्स से विषय हिंदी अध्याय एक अरमान, जिनके कवि राम नरेश त्रिपाठी जी हैं, इस पाठ को हम लोग आज चर्चा करेंगे। इस पाठ को ही हम लोग आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले प्यारे बच्चों, हम लोग राम नरेश त्रिपाठी के बारे में परिचय करेंगे, उनके जीवन के साथ उनकी रचनाओं को देखेंगे, उनकी भाषागत शैली को देखेंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग इनका जीवन परिचय शुरू करते हैं। श्री राम नरेश त्रिपाठी आधुनिक युग के कवियों में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। इनका जन्म अठारह सौ नवासी में उत्तर प्रदेश के कोइरीपुर जौनपुर जिला में हुआ था। विद्यालय की सामान्य शिक्षा प्राप्त करने के बाद उन्होंने उर्दू, संस्कृत, गुजराती तथा बंगला आदि भाषाओं का अच्छा ज्ञान प्राप्त किया। वे बड़े मननशील, परिश्रमी तथा अध्ययनशील थे। स्वभाव से भ्रमणशील भी थे। लोकगीतों के संग्रह में त्रिपाठी जी की विशेष रुचि थी। सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में इनका निधन हो गया। ये उनका जीवन परिचय है। आगे हम लोग उनके जीवन परिचय के बाद उनकी काव्यगत प्रमुख रचनाओं को देखेंगे। त्रिपाठी जी बहुमुख मुखी प्रतिभा के धनी कलाकार थे। उन्होंने काव्य, उपन्यास, निबंध, समालोचना और संपादन में अपनी प्रतिभा का परिचय दिया। उन्होंने बाल उपयोगी एवं स्त्री उपयोगी साहित्य की भी रचना की। कवि के रूप में त्रिपाठी जी ने प्रबंध एवं मुक्तक दोनों प्रकार की काव्य की रचना की। बच्चों, उनके प्रमुख काव्यखंड पथिक, मिलन, स्वप्न आदि हैं। मानसी मुक्तक कविताओं का संग्रह भी है।
अब हम उनकी भाषागत शैली के बारे में, काव्यगत विशेषता के बारे में जानेंगे। त्रिपाठी जी की कविताएं देशभक्ति से प्रेरित है, अर्थात वो देशभक्ति की भावनाओं से प्रेरित होकर अपनी कविताओं को लिखते हैं। राष्ट्रीयता के अतिरिक्त उनकी रचनाओं में पौराणिकता, ऐतिहासिकता, राजनीति, सत्य, अहिंसा एवं आदर्श का बड़े प्रभावी ढंग से हुआ है। प्रकृति प्रेम तथा नवीनता के प्रति आग्रह भी इनके काव्य की प्रमुख विशेषताएं हैं। छायावाद का सौंदर्य भी इनकी कविताओं में देखने को मिलता है। बच्चों, त्रिपाठी जी की भाषा परिमार्जित खरी बोली है, जिसमें उर्दू के शब्द भी अपना रंग दिखाते हैं। भाषा में प्रायः सरलता एवं सुबोधता बनी रहती है। भाषा शैली की बात करें तो राम नरेश त्रिपाठी जी का जो भाषा शैली है, लेखनी भावपूर्ण और सरल है। उन्होंने संस्कृत के शब्दों का अच्छा उपयोग किया है और उनके काव्य में यह प्रकट होता है। बच्चों, उन्होंने अपने काव्यों में उर्दू के छंदों का भी उपयोग किया है। त्रिपाठी जी ने मुख्य रूप से वर्णात्मक और उपदेशात्मक शैली का आदान प्रदान भी किया है। उनके काव्य में विशेष रूप से श्रृंगार, शांति और करुण रस का प्रयोग हुआ है। त्रिपाठी जी के काव्य में अलंकारों का प्रयोग अत्यंत सुंदरता के साथ है होता है। वे अनुप्रास, रूपक, उपमा, उत्प्रेक्षा जैसे अलंकारों का प्रयोग करते हैं। बच्चों, ये अलंकार जो है वो काव्य को सुंदर सजावट के लिए प्रयोग किए जाते हैं ताकि उसका अर्थ भी बहुत ही अच्छी तरह से दिखे और काव्य की सुंदरता बनी रहे। और त्रिपाठी जी जो कि इस तरह के अलंकारों के प्रयोग करने में माहिर है, जिससे उनकी रचना और भी सुंदर बनता है। आइए अब हम लोग आपके वर्ग से संबंधित अरमान, जो इनकी रचना है राम नरेश त्रिपाठी जी की, उसके संदर्भ में जानेंगे। उनके कविता को पहले पढ़ेंगे और साथ में उसका भावार्थ भी जानेंगे।
है शौक यही अरमान यही, हम कुछ करके दिखलाएंगे, मरने वाली दुनिया में हम अमरों में नाम लिखाएंगे। बच्चों, यहाँ हम स्पष्ट रूप से देख रहे हैं कि हमारी शौक क्या है। शौक, अरमान यानी लालसा। हमारी लालसा होनी चाहिए कि हम कुछ करके दिखाएं इस देश के लिए, समाज के लिए और अपने लिए कुछ करें। यह संसार नश्वर है। नश्वर मतलब नष्ट होने वाला, क्योंकि इस पृथ्वी पर जो व्यक्ति आते हैं, जन्म लेते हैं, मर मर जाते हैं और इसलिए इस संसार को नश्वर कहा गया है। लेकिन इस संसार में वो व्यक्ति जीवित हैं, अर्थात अमर हैं, जिनकी कुछ कृतियाँ इस संसार में है। जैसे हमारे महापुरुष लोग, जो कि चाहे वो भगत सिंह हो या महात्मा गांधी हो या जो भी क्रांतिकारी लोग, चंद्रशेखर आज़ाद जी हों, तो इन सारे लोगों ने जो कृतियाँ करके हमारे बीच रखी है, उसके वजह से ये अमर है। और ऐसे ही अमर व्यक्तियों में हमें अपना नाम दर्ज करानी है। आगे हम अगले अंश को देखते हैं। जो लोग गरीब भिखारी हैं, जिन पर न किसी की छाया है, हम उनको गले लगाएंगे, हम उनको सुखी बनाएंगे। जो लोग गरीब भिखारी हैं, कहने का मतलब जो दबे हुए हैं, जो गरीब हैं, जिनके पास आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, समाज में वे अपना भरण पोषण के लिए ललायित हैं, यानी अपने भरण पोषण के लिए वे बिल्कुल कमज़ोर हैं, वे भिखारी हैं, अर्थात वे दूसरे से कुछ मांग करके जीवित हैं, खाते हैं, या जो समाज में सहायता से वंचित हैं, ऐसे लोगों की मदद करना, उनको गल, गले लगाकर उनको सुखी बनाना हमारा उद्देश्य है। तो बच्चों, हम उनको गले लगाएंगे, यानी जो व्यक्ति जो भिखारी है, गरीब है, उनको हमें अपने साथ मिलाना है, अपने सहायता से उसको आगे बढ़ाना है। तो आगे के अंश देखेंगे।
जो लोग हार कर बैठे हैं, उम्मीद मार कर बैठे हैं, हम उनके बुझे दिमागों में फिर से उत्साह जगाएंगे। बच्चों, जो लोग हार कर बैठने का मतलब है कि जो निराश है, हताश है, जिनको ये समझ है कि अब हम अपने जीवन में कभी अच्छा नहीं कर सकेंगे, ऐसे लोगों को जो बिल्कुल ही अपने जीवन के निराशाओं से घिरे हुए हैं, उनको हम उनकी अज्ञा आगे लाने के लिए उनको अज्ञानता को दूर करेंगे, उनकी अज्ञानता को दूर करके उस उन्हें प्रोत्साहित करेंगे। ये हमारा कर्तव्य होना चाहिए। आगे बच्चों, हम अगले अंश को देखते हैं। रोको मत, आगे बढ़ने दो। कवि का कहना है कि रोको मत, आगे बढ़ने दो, आज़ादी के दीवाने हैं हम, मातृभूमि की सेवा में अपना सर्वस्व लगाएंगे। कवि की इच्छा है कि रोको मत, आगे बढ़ने से नहीं रोको। क्यों? क्योंकि हम आज़ादी के दीवाने हैं, हम अच्छे कर्म के लिए आगे बढ़ने को तत्पर हैं। हमें पुनीत कर्तव्य, पुनीत कर्म को करने के लिए आगे बढ़ना है, देश धर्म को हमें आगे बढ़ाना है। हमें मत रोको, क्योंकि हम आज़ादी के दीवाने हैं। हमें आज़ादी बहुत प्यारी है और हम अपना मातृभूमि के सेवा के लिए अपना सब कुछ लगा देंगे, ये कवि का कहना है। और अगले अंश में हम लोग देखेंगे आगे, हम उन वीरों के बच्चे हैं जो धुन के पक्के सच्चे हैं, हम उनका मान बढ़ाएंगे, हम जग में नाम कमाएंगे। हम उन वीरों के बच्चे हैं, अर्थात हमारा जो पृष्ठभूमि है, हम हमारे जो पूर्वज हैं, पूर्वज का मतलब जो पूर्व जमा ज, यानी पूर्व कहने का मतलब पहले और ज से जन्म लेने वाले, जो पहले जन्म लिए हैं, यानी हमारे जो पूर्वज हैं वो वीर हैं, वो अपने कर्तव्य और अपने धुन के इतने पक्के हैं कि वो अपना साहस का, अपने पराक्रम का, अपने व्यक्तित्व का संसार में लोहा मनवाया है। तो ऐसे व्यक्तियों के, धुन के पक्के व्यक्तियों के हम संतान हैं और हमें भी उनके पद चिन्हों पर चलते हुए, उनके आगे बढ़े हुए कदमों का अनुसरण करते हुए हमें अपना अपना एक कह लीजिए कि अपना एक प्रभाव छोड़ना है। तो बच्चों, हम लोगों ने जो अरमान कविता पढ़ा उसका भावार्थ मैंने बताया। अब हम इस कविता को सारांश को देखेंगे और उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। प्रत्येक व्यक्ति का कुछ अरमान होता है। अरमान मतलब लालसा। हर व्यक्ति का कुछ न कुछ लालसा होता है, कुछ पाने की लालसा, कुछ कर गुजरने की लालसा। तो जो व्यक्ति इस पृथ्वी पर आए हैं, जो व्यक्ति इस पृथ्वी पर जन्म लिया है, वो प्रत्येक व्यक्ति कुछ न कुछ अरमान रखते हैं। और कवि श्री राम नरेश त्रिपाठी जी अपने अरमानों के माध्यम से हम मानवों को संदेश देते हैं कि मनुष्य को देवत्व गुण का अवधान करना चाहिए। मतलब जो देवताओं का गुण है, अर्थात जो अच्छे गुण है, वो हम अपने अंदर समाहित करें। और यह तभी संभव हो सकता है जब हम गरीबों के बीच जाएं, गरीब सहारा बेसहारा लोगों को सहायता दें, उनके समस्याओं को समझे और समाज में ऐसे व्यक्ति जो वंचित है, जो गरीब हैं, उनको हम अपने गले लगाएं। समाज में जो लोग निराश हताश बैठे हैं, हतोत्साहित है, उनको हम प्रोत्साहित करें, उनके बीच उत्साह को बढ़ाएं। उत्साह जगाने के बाद उनको हम कर्तव्य पथ पर लाने का प्रयास करें, अर्थात कर्तव्य परायण बनाएं। मातृभूमि की सेवा करना हम मनुष्यों का परम कर्तव्य है। इसके लिए हमें तन, मन और धन से लगकर अपने देश की, अपनी मातृभूमि की सेवा करना है और यही मनुष्य का परम कर्तव्य भी है। हमें अपने पूर्वजों का मान सम्मान बढ़ाने का पक्का इरादा होना चाहिए, धुन होना चाहिए, सत्य का अनुसरण करना चाहिए, क्योंकि हमारे पूर्वज वीर, कर्तव्यनिष्ठ और सत्यप्रिय थे। हमें उनके मार्ग का अनुकरण करना चाहिए। तो बच्चों, अब हम कुछ प्रश्न उत्तर के ऊपर चर्चा करेंगे। आपने इस पूरे पाठ को पढ़ा, जाना और अब हम उससे संबंधित कुछ प्रश्नों को हल करेंगे ताकि आपके जानकारी और पुष्ट हो सके, आपकी जानकारी और मजबूत हो सके। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न को, जो कि अरमान कविता से संबंधित है। पहला प्रश्न, हमारा शौक अरमान क्या है? तो बच्चों, आप लोग सोचिए क्या शौक है हम लोगों का, अरमान क्या है। आप लोग अपने स्तर से सोचेंगे कि हमारा शौक क्या होना चाहिए, अरमान क्या होना चाहिए। कविता के संदर्भ में हम देखें तो इसका जवाब होगा कि कुछ करके दिखाना, क्योंकि शुरुआत में ही आपको पता है कि कविता का प्रथम अंश में ही हम लोगों ने पढ़ा था कि है शौक यही अरमान यही, कुछ करके दिखाएंगे। तो कुछ करके दिखाना हमारा शौक और अरमान है। अब हम अब दूसरे प्रश्न के ऊपर चर्चा करते हैं। दूसरे प्रश्न को देखिए। इस मरणशील दुनिया में हम क्या चाहते हैं? बच्चों, मरणशील दुनिया में हमको क्या इच्छा है, इसको जानना है। तो इसका जवाब है कि इस मरणशील दुनिया में हम अमरों में नाम लिखवाना चाहेंगे। अमरों में नाम लिखवाने का मतलब कि जैसे हमारे महापुरुष लोग अपने मरण अमर व्यक्तियों में अपना नाम लिखवाए, उसी तरह हमें भी देश के प्रति, राष्ट्र के प्रति, समाज के प्रति कुछ करके अमरों में नाम लिखाने का सोचना चाहिए, लिखाने का जुनून होना चाहिए। आगे हम लोग तीसरा प्रश्न के ऊपर चर्चा करेंगे। देखते हैं तीसरा प्रश्न। प्रश्न है, किन लोगों पर किसी की छाया नहीं है? किन लोगों का मतलब वो कौन से लोग हैं जिन पर किसी लोगों की दृष्टि नहीं जाती है, किसी की अपनत्व नहीं दिखता है। तो बच्चों, किस किन लोगों पर छाया नहीं है, इसका जवाब है कि जो गरीब हैं और भिखारी हैं उन पर किसी की छाया नहीं है, क्योंकि जो लोग गरीब हैं, गरीबी के हालत में वो जी रहे हैं, भिखारी हैं, गरीबी के वजह से ही भिखारी हैं, वो अपना भरण पोषण कुछ कहीं से मांग करके या याचना करके कर रहे हैं, तो उन लोगों में हमें उन्हीं लोगों को सहायता की ज़रूरत है। और अगला प्रश्न जो हमारा है, चौथा प्रश्न, उसके संदर्भ में हम देखते हैं। चौथा प्रश्न नंबर चार देखिए, हम किसे गले लगाना चाहते हैं? तो हम हमें गले किसको लगाना है? तो फिर वही बात, जो गरीब हैं, भिखारी हैं, क्योंकि उनको समस्या है, वो सामान्य लोगों के साथ नहीं है, तो हमें उन लोगों को यानी गरीब और भिखारी लोगों को ही सहायता देनी है, उनकी ही सहायता हमें करनी है। आइए इस प्रश्न का उत्तर जानने का प्रयास करें। जो लोग गरीब हैं, गरीब और भिखारी हैं, उनको हम गले लगाना चाहते हैं। तो अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पाँच। अभी तक आपने चार प्रश्नों को जाना समझा। अब हम चर्चा पांचवें प्रश्न पर करते हैं। बच्चों, पांचवा प्रश्न है, हमें किन लोगों का उत्साह जगाना है, अर्थात हम किन लोगों को उत्साहित करें। तो उत्साहित करने का मतलब जो जिन लोगों को हमें आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, उत्साह देने की ज़रूरत है, वो कौन से लोग हो सकते हैं। तो बच्चों, इसका जवाब होगा कि जो हार करके, जो अपना उम्मीद मार करके बैठे हैं, निराश है, उनमें हमें उत्साह जगानी है। यही हमारा उत्तर है। आगे बच्चों, हम पांचवा प्रश्न के बाद छठे प्रश्न को देखते हैं। हमें मातृभूमि की सेवा के लिए क्या करना है? मातृभूमि की सेवा मतलब जो मातृभूमि हम उसी को कहते हैं जहां हम जन्म लिए हैं। तो इस मातृभूमि की सेवा हम कैसे करेंगे, इसका जवाब बतानी है। तो आइए देखते हैं इसका जवाब।
मातृभूमि की सेवा में सर्वस्व लगाना है। मातृभूमि की सेवा के लिए हमें क्या करना है? तो सब कुछ लगाना है, ताकि मातृभूमि की सेवा करने वाले को उत्साह जागृत हो और हमें इसके लिए आगे बढ़ने की ज़रूरत है। तो आइए अब देखते हैं प्रश्न संख्या सात को। हमें किन लोगों का संतान होने का गौरव है? बच्चों, हमें किन लोगों की संतान होने का गौरव है का मतलब है कि हमारे जो पूर्वज हैं वो किस तरह के थे और हम उनके संतान हैं तो हम किन लोगों के संतान हैं, इनके विषय में जानना। तो आइए देखते हैं इसका जवाब। हम जो वीर एवं धुन के पक्के थे उन वीरों के बच्चे होने का गौरव हमें है। यानी जो धुन के पक्के थे, जो कुछ कर गुजरने के लिए ठान लेते हैं थे और उसको करके दिखाते थे, ऐसे महान वीरों के हम संतान हैं। ये हमारा इसका जवाब है। तो आइए अगला प्रश्न, जो प्रश्न संख्या आठ है, उसे देखते हैं। हमें किनका मान बढ़ाना है? तो बच्चों, मान बढ़ाना मतलब सम्मान बढ़ाना। हम ऐसा कुछ करें जिससे जिन लोगों का मान बढ़े उन लोगों के बारे में बताना है। तो आइए देखते हैं, इसका जवाब होगा कि हमें उन वीर पुरुष पूर्वजों का मान बढ़ाना है जिनका हम बच्चे हैं और बच्चे होने का हमें गौरव है। हम उन वीर पूर्वजों का मान को बढ़ाएंगे। प्रश्न संख्या नौ को अब देखेंगे। इस संसार में हमें क्या करना चाहिए? तो इस संसार में क्या करने का जो संदेश है वो राम नरेश त्रिपाठी जी दिए हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, इसका जवाब होगा इस संसार में हमें नाम कमाना है, सम्मान प्राप्त करना है। और अब हम अंतिम प्रश्न को देखेंगे, प्रश्न संख्या दस, अरमान शीर्षक के कवि कौन है? तो बच्चे, जैसा कि आप लोगों को अच्छी तरह से पता है कि अरमान शीर्षक कविता के कवि श्री राम नरेश त्रिपाठी जी हैं। तो बच्चों, आशा करते हैं कि आज आपने बहुत ही आनंददायी माहौल में इस अरमान शीर्षक कविता को पढ़ा, समझा और इसके भावार्थ को भी जान लिए। कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का भी संग्रह आपने जाना। तो बच्चों, आशा करते हैं आप इस कविता को अच्छी तरह से समझ गए। अब हम फिर अगले कक्षा में मिलेंगे और एक नए विषय के साथ, नए पाठ के साथ, और उसे जानेंगे। तो धन्यवाद।